अब अगली खबर मुगल सराई पुलिस तीम द्वारा अपराद वा अपराधियों की विरुद चलाय चौरह अभियान के क्रम में मुगल सराई पुलिस द्वारा वांचित अभियोकत मुरूहु यादव पुत्र स्वर्गी गंगा राम निवासी, हिर्दैपूर्थाना मुगल सराई जनपत चंदॉली उम्र करीब 69 वर्षे की गिरफतारी हेतु तलाश किया जा रहा है मुगबरी के सुचना पर आज 19 तारीक को समय करीब 5 बजे प्लेन डीपो के पास हनुमान मंदिर के समीब गिरफतार कर लिया गया अभी उक्तु प्रोग्त को निम्ना नुसार हिरासत में पुलिस में लेकर आवश्य करवाही की जा रही है इस बापत बताये कि गचा था रिक्यातों पुत्र बधुराम क्यातों निवासी ग्राम हिर्दैपूर्थ थाना मुगल सराइच चंदौली द्वारा दिनांक 38-24 को लिखित प्रातना पत्र दिया गया था मुगल सरा जनपत्र चंदौली में मुकत्मत भर्च था स्वाक्ची संकलन में अंभ рук्तों उम्राय क्यातां पुत्र स्वरगी गंगाराम निवासी हिर्दैपूर्थ थाना मुगल संबंद बनाती थी साहब गरीब 6-8 माँ पहले से ही सीमा ने मुझसे संबंद रखने से मना कर दिया था मुझको इस बात पर बहुत बुरा लगा और तभी से मैंने सीमा को खत्म करने की बात सोचने लगा दिना 28-6-24 को बहुत बारिस हो रही थी मैंने सोचा कि आज बहुत अच्छा मौका है उसे दिन सीमा रोज की भांती कम पर जाने के लिए निकली मैंने उसका पीछा किया तता उसके पहले साड़ी से ही उसका अगला दबाक और उसकी हत्या का रेलियो लाइन के पास गठे में फेक दिया घरफतारी कानेवाली पुलिस ट्रीम ने प्रबारी निरिक्षक विजय बहादूर सिंग निरिक्षक चंद्र के शर्मा उप निरिक्षक दीना नाज सर्वान कुमार मौजूद रहे जिन्पच चंद्वाली में दिनांक तीसाठ दोहजार चौबिस को दर्जे शिकायत के अनुसार एक महिला जो की हिर्दैपुर नामक ग्राम जो की चौकी छेत्र चंदासी थाना मुगल सराय अंतरगर आता है में मिर्टक हो जाने की सूचना प्राप्त हुई थी ततकाल मामले का संग्यान लेके विदिक कारेवाही के करम में धाना मुगल सराय द्वारा अपराग पंजी कृत कर तथा पुली सदीक्षिप महोदे के निर्देशन में टीम गठित कर मामले की जाच परताल की गई जानकारी के अनुसार आज दिनांक बीस नौ दोहजार जात हुआ कि मुटिका की मिट्ट्यू उसके गाउं के ही एक व्यक्ति जोकी मुराहू नामत व्यक्ति बताया गया है के द्वारा परी गई है उसको गिरफतार कर उस पे अग्रिम विदिक कारेवाही है तू कारिवाही थाना अंतर्गत प्रच्छले क्या मोटिव का अत्या करने का मोटिव का त्या पूछताच के दौरान यहां पाया गया कि मृत्का तथा व्यक्ति के मध्य अभ्युक्त के मध्य अवैद संबंध थे तथा कुछ दिनों से संबंधों के बीच में दिक्कते चलने की वज़ा से कुछ अन्मन होने की वज़ा से उसके द्वारा यह